नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Ayodhya top agriculture में। तो किसान साथियों, आज की ये नई वीडियो आपके लिए थोड़ी सी खास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको ये जो पत्ता मोड़िया लगी रोग लगी हुई है टमाटर के पौधे में, तो मैं उसकी दवा बताऊंगा आप लोगों को, और किस प्रकार से डालना है, कौन से समय में डालना है और किस कमी से ये रोग लगती है, तो मैं आपको उसी की जानकारी दूंगा। तो वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको किस कौन सी कमी की कमी से ये रोग लगती है तो उसके बारे में जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा बड़ी ना करते हुए करते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं किस प्रकार से रोग लगी हुई है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं किस प्रकार से रोग लगी हुई है। सबसे पहले फिर आपको दवा का नाम बताते हैं और उसकी कमी बताते हैं। तो किसान किसान साथियों, आप लोग देख सकते हो ये मेरे टमाटर का पौधा है, जो आप देख सकते हो कितने ज़्यादा मात्रा में इसकी पत्ती जो है गुलटी खा जा रही है, तो पत्ता मुड़िया रोग लगी हुई है इसमें। तो आप लोग देख ही पा रहे होंगे ये किस प्रकार से एकदम से पत्ती जो है गोल टाइप की हो जा रही है। तो इसकी ये जो रोग है ये किस कारण से लगती है तो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले किसान साथियों, अगर आपके खेत में नमी नहीं है, एक भी थोड़ी सी भी नमी नहीं है और आप उसी समय पर टमाटर की गुड़ाई कर चुके हैं, तो आप देख सकते हो इस प्रकार से यहाँ पर ये टमाटर की गुड़ाई की गई है और ये दो दिन हो गए हैं हो गए हैं टमाटर की गुड़ाई किए हुए, और ये सारी जड़ें जो हैं, ये टमाटर की जड़ जो है कट चुकी है, ये आप पर देख सकते हो। तो इससे जो है टमाटर के पौधे पर काफ़ी हानि पहुंचती है। तो ध्यान रहे आपको गुड़ाई करते समय सिर्फ और सिर्फ नाली के जो एकदम नाली के अंदर जहाँ पर जहाँ पर आने जाने के लिए जगह होती है थोड़ी सी, तो वहीं पर गुड़ाई करके मिट्टी को चढ़ाया जा चढ़ाया जाता है, अन्यथा आप मेड़ी काटेंगे तो पौधे पर बहुत भारी नुकसान हो सकता है। और इस दवा का नाम मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो ये ये दवा का नाम लेज़र है और लेज़र ओमेगा कंपनी की है। इसका प्रयोग आप बहुत ही सारे फसलों में कर सकते हैं और ये जो है आपको बहुत ही अधिक मात्रा में बहुत ही अच्छी तरह से ये काम करेगी। और इसमें कौन-कौन सी लाल मकड़ी या अन्य प्रकार की मकड़ी, माहू, ये सब जो है जो पत्तियों के किनारे से चलते हैं ना, तो इसी कारण से ये पत्ती जो है सिकुड़ने लगती है, पौधे की पत्ती जो है सिकुड़ने लगती है। तो यह ध्यान रहे आपको नाली चढ़ाने के, जब नाली की गुड़ाई करते करते हैं तो उस समय पर आपको सिर्फ एक एक दिन का गैप देकर नाली को चढ़ा देना है गुड़ाई करके, और दूसरे दिन सिंचाई कर देना है। तो चलिए आप मैं आपको उस दवा का वीडियो दिखाता हूँ जो दवा मैं इसमें प्रयोग किया हूँ।
तो किसान साथियों, मैं आपको लेकर के आ गया हूँ अब अपनी दवा छोड़ने वाली टंकी के पास। ध्यान रहे ये जो दवा है ये आपको 20 से 25 एम एल पंद्रह लीटर पानी में इसका प्रयोग करना है। तो मेरी टंकी जो है ये 20 लीटर पानी की है, तो मैं इसमें 30 एम एल दवा डालूँगा। तो ये देख सकते हो ये लेज़र है, लेज़र, इस दवा का नाम लेज़र है और ये ओमेगा कंपनी के है। इसका, इसमें लाल मकड़ी और लाल मकड़ी जो है और माहू अन्य प्रकार के कीट, कीटों से ये छुटकारा दे देती है। इसका प्रयोग आप किसी भी फसल में कर सकते हैं, गन्ना, कपास या फिर आलू, धनिया, किसी प्रकार की फसल में इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको 30 एम एल जो है दवा को डालना है। तो मेरे पास सिर्फ एक ही टंकी की दवा थी, एक ही टंकी का प्रयोग करना था, तो इसलिए मैं आज एक ही टंकी की दवा डाल रहा हूँ। तो किसान साथियों, मैं कल दवा डाला हूँ, लेकिन आज, आज रात में बारिश हो जा रही है, मैं रात में वीडियो बना रहा हूँ। और ये दूसरी जो है ये चिपक है, आप चिपक किसी भी कंपनी का प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान रहे ठंडी के समय में आपको चिपक का प्रयोग करना आवश्यक है, बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इसका प्रयोग करने से अगर आपके यहाँ 2-3 घंटे जो है शीत नहीं पड़ती है या फिर बारिश नहीं होती है तो फिर ये दवा अच्छे से काम कर जाती है पत्तियों पर, तो इसीलिए इस दवा का प्रयोग किया जाता है। तो इसका प्रयोग आप एक टंकी में 5 एम एल कर सकते हैं अच्छे से, क्योंकि जितनी दवा आप, आप डालेंगे उतना 5 एम एल, उतनी टंकी का 5 एम एल ये पर डे पड़ता रहेगा। तो आपको यहाँ पर टंकी को फुल कर लेना है। कुछ इस प्रकार से पानी डालने के बाद आपको लेकर के चलते हैं खेत में, डाल के दिखाते हैं दवा को। आप लोग दवा को डाल के इसलिए दिखाते हैं क्योंकि आप लोगों को यकीन हो सके कि मैं इस दवा का प्रयोग किया हूँ, तभी आपको इसका जो है दिखाता हूँ, आप लोगों के बीच रखता हूँ ये दवा। तो इस प्रकार से दवा का स्प्रे कर देना है। तो ये पौधा छोटा है इसलिए दोनों साइड दवा डाली जा रही है। और आज दवा डालने के बाद इसकी जो है नाली की चढ़ाई भी की जाएगी, मिट्टी को चढ़ाया जाएगा पौधे के, पौधे की जगह पर जहाँ पर जड़ें कटी हुई हैं। और इसके बाद इसको तत्काल सिंचाई कर दिया जाएगा, लेकिन सिंचाई करने से पहले इसमें कुछ अलग डोज डाला जाएगा, जो उसका मैं वीडियो आप लोगों के बीच रखूँगा। यकीन करते हैं आप, आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे WhatsApp group और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।